लोग सुबह चुनाव में पंजाब की दो सीटों से अमरितपाल सिंग समेत दो अलगाववादी सांसत चुने गए थे इस ट्रेंट को लेकर चिंता भी जताई गई कि आखिर क्यूं अलगाववादीयों को चुनाव में जीत मिल गए जबकि कॉंग्रेसाब भाचपा और अकाली दल समेत कई बड़ी पार्टियां मैदान में थी अब पंजाब की इतर्च पर जमु कश्मीर में कई पूरवातंकी और अलगाववादी भी चुनावी समर में उतरने जा रहे हैं इन लोगों ने सोवार को एकजुट होकर एक नई पार्टि तहरीके अवाम के गठन का एलान किया जमु कश्मीर में तीन चरणों में वधान सभा चुनाव होने हैं जिसकी शुरुवात 18 सितंबर से हो रही है जमु कश्मीर में भी अलगाववादी राश्विद इंजीनियर ने उमर अब्दुल्ला को लोगसभा चुनाव महरा दिया था तहरीके अवाम से जुड़ने वालों में सिख़ई लोगों का कहना है कि हमने इस पार्टी का गठन इंजीनियर की सफलता को देखते हुए किया है तहरीके अवाम से जुड़ने वाले प्रमुख लोगों में से एक नाम अफजल गुरु के भाई का है जी हाँ अफजल गुरु वही जो 2001 में हुए संसत परातंकी हमले के मामले में 2013 में उसे ठासी दी गई थी अफजल गुरो के भाई का नाम एजाज एहमद है इसके अलावा एक और चर्चित नाम सरजन बरकती बताया जा रहा है जो फिलहाल श्री नगर की जेल में बंद है उस पर हिजबुल मुजाहिद्दिन के कमांडर बुरान वानी के मारे जाने के बाद पत्थर बाजी की घटनाओं को अंजाम देने का आरोप है कश्मीरी पाइट पाइपर के तौर पर जाना जाने वाले बरकती अगस्त 2023 से ही जेल में बंद है इसके बाद नवंबर में ही उसकी पत्नी को भी टेरर फंडिंग के मामले में पकड़ा गया चर्चा है कि उसकी बेटी बरकती की उमीदवारी का एलान कर सकती है एहम बात यह है कि अलगावबादी घाटी की कई सीटों पर नेशनल कॉन्फरेंस और कॉंग्रिस जैसे दलों का खेल भी बिगाड सकते है राशिद इंजीनियर के लिए किसने किया था प्रचार उसका कितना असर आपको बता दें 12 मुला के सांसाद इंजीनियर राशिद फिलाल दिल्ली की तिहार जेल में बंध है उसने अपने बेटे के जरीय चुनाव प्रचार कराया था और 4,70,000 वोटों से चुनाव में जीत हासिल की थी ये एक बड़ा जन समर्थन था जो उसे बैलिट के जरीय मिला उसके बाद से अलगाववादियों को लगता है कि घाटी में एक ऐसा वोट है जो किसी मुख्यधारा के राजनीतिक दल की बजाए अलगाववादी तत्वों को मिल सकता है इसी के चलते इन लोगों ने पार्टी के गठन का फैसला लिया राशिद इंजीनियर की पार्टी का नाम अवामी इतहाद पार्टी है उसे भी मानेता प्राप्त नहीं है लेकिन इसके बैनर तले उसने भी कई उमीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है यही नहीं अपनी इन पार्टी के चीफ अवताफ बुखारी ने तुराशिद इंजीनियर के भाई शेक खुर्शीद और बेटे अबरार से मुलाकात की है और गडबंधन की संभावनाओं को लेकर बाद भी की है